अगर आपको झटपट कोई राइस बनानी है और ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है तो आप इस वेज मसाला पुलाव की रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाएं। बहुत सारी सब्जियों के साथ हेल्दी तरीके से बनाएंगे। प्रेशर कुकर में सिर्फ 15 से 20 मिनट लगेगा इसे बनाने में और स्वाद ऐसा कि फैमिली के हर मेंबर को बहुत पसंद आएगा।
तो चलिए आज की बहुत ही मज़ेदार और सुपर टेस्टी रेसिपी शुरू करते हैं।
प्रेशर कुकर में झटपट वेज मसाला पुलाव बनाने के लिए एक ग्लास हम चावल ले लेंगे। किसी भी चावल का आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे बासमती चावल लिया है। चावल को पानी से अच्छे से धो लेंगे। मैं यहाँ पे चावल को भिगो के नहीं रख रही हूँ, आप चाहिए तो इसे पाँच मिनट पहले भिगो के भी रख सकते हैं। तो यहाँ पे चावल को पानी से अच्छे से धो लिया मैंने। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में, जहाँ पे हम गैस ऑन करके एक प्रेशर कुकर पैन गरम करेंगे। इसमें हम डाल देंगे चार चम्मच तेल, आधी छोटी चम्मच हम इसमें जीरा डाल देंगे, एक बड़ी इलायची तोड़ के डाल दें, दो इंच ऐसे दालचीनी डाल दें, एक बड़ा तेज़पत्ता डाल दें और इसके बाद इन सबको थोड़ा सा भून लेंगे। एक चौथाई छोटा चम्मच आप इसमें Hing डाल दें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। एक छोटी चम्मच बारीक कटी हुई अदरक और एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे। कटा हुआ लहसुन अदरक का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है, लेकिन आप चाहिए तो पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा कप लंबाई में कटा हुआ प्याज डाल दें, मतलब मैंने यहाँ पे एक बड़ा प्याज लिया है। प्याज को ऐसे भून लेंगे। दो से तीन हरी मिर्च आप इसमें डाल दें, इससे टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आता है। अब हम इसमें डालेंगे मूंगफली। कच्चा मूंगफली आप चार बड़े चम्मच इसमें डाल दें। अब आप बोलेंगे मूंगफली इसमें कैसा टेस्ट आएगा, आप ट्राई तो कीजिए, मूंगफली ही इस पुलाव की जान है, तो मूंगफली आप इसमें ज़रूर डालें। मूंगफली को भी तेल में ऐसे प्याज के साथ हम भून लेंगे और इसके बाद हम सारी सब्जियां डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने आलू लिया है, ये फूल गोभी यानी Cauliflower लिया है, इसके साथ थोड़ा सा बीन्स ले लेंगे और इन सबको ऐसे भून लेंगे। गाजर, शिमला मिर्च और मटर हम लास्ट में डालेंगे। तो यहाँ पे सब्जियों को हमने थोड़ा सा भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे गाजर, इसके साथ हरा मटर डाल देंगे, फ्रेश या फ्रोज़न कोई भी, थोड़ा सा शिमला मिर्च डाल देंगे और ये टमाटर डाल देंगे। तो सब्जियां ना आप अपने पसंद की कोई भी इसमें ऐड कर सकते हैं, बस करेला वगैरह नहीं डालें, करेला लौकी इसमें अच्छा नहीं लगेगा। तो यहाँ पे सब्जियों को हमने अच्छे से भून लिया है और आप देख सकते हैं कि सब्जियों की क्वांटिटी हमने कितनी ज़्यादा रखी है, है ना, तो थोड़ा हेल्दी भी हो जाएगा। अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, इसके साथ हम इसमें एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और इन सबको मिला देंगे। जीरा पाउडर का इस्तेमाल नहीं करना है, बाकी कुछ भी नहीं डालना है। आप इसमें चाहिए तो थोड़ा किचन किंग मसाला डाल सकते हैं। तो मसालों को हमने सब्जियों के साथ अच्छे से भून लिया है, मतलब मसालों का कच्चा टेस्ट निकल जाना चाहिए। उसके बाद ये जो चावल हमने धो के रखा है वो डाल देंगे। चावल डालने के बाद इसे अच्छे से मिला दें। तो इस पुलाव में ना आपको सब्जियों का इस्तेमाल ज़्यादा करना है और राइस का कम, तभी ये खाने में ज़्यादा मज़ा आता है। तो यहाँ पे मसाला और राइस जो है वो अच्छे से मिक्स हो गया है, ये आप देख सकते हैं। तब हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे पानी। तो पानी का मेज़रमेंट आपको ध्यान रखना है, एक ग्लास चावल के लिए पौने दो ग्लास पानी का इस्तेमाल करना है, यानी वन के लिए वन पॉइंट सेवन फाइव, पौने दो मतलब समझते हैं ना, दो ग्लास से थोड़ा सा कम।
स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे और इसके बाद इसे अच्छे से मिला देंगे। अगर आप सब्जियां कम इस्तेमाल करें तो पानी डेढ़ ग्लास इस्तेमाल करें। मतलब प्लेन चावल बनाने के लिए ना एक ग्लास चावल के लिए डेढ़ ग्लास पानी एकदम परफेक्ट होता है, लेकिन हमने इसमें सब्जियां डाली है तो पौने दो ग्लास पानी का इस्तेमाल करेंगे। प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करें और इसे high flame पे हम दो सीटी आने तक पका लेंगे। जैसे ही दूसरी सीटी लगेगी गैस को बंद कर देंगे और प्रेशर कुकर को ठंडा हो जाने देंगे, उसके बाद खोलेंगे। तो यहाँ पे हमारा सीटी जो है वो लग गया है, प्रेशर कुकर को बंद कर दें और इसे हमें तुरंत नहीं खोलना है। जब इसका प्रेशर रिलीज़ हो जाए तब हम इसे खोलेंगे। तो यहाँ पे सीटी जो है वो निकल गई है और ये देखिए एकदम सब्जियों से भरा हुआ ये पुलाव जो है वो बनके तैयार है। और मूंगफली ना मैं बता रही हूँ, मूंगफली इसमें बहुत अच्छा टेस्ट लेके आता है, तो आप इसमें मूंगफली ज़रूर ऐड करें। राइस एकदम परफेक्ट और खिले खिले दानेदार बने, ये देखिए। तो मेज़रमेंट आपको ध्यान रखना है कि एक ग्लास चावल के लिए पौने दो ग्लास पानी, उससे ये चावल जो है वो एकदम सही बनेंगे। high flame पे दो ही सीटी आपको लगानी है। और यहाँ पे आप देखिए ना चावल एकदम सही से पके हुए हैं और ज़्यादा ओवर कुक भी नहीं है। तो अब हम चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे ये गर्मा गर्म पुलाव, इसके साथ दही या फिर रायता हो तो मज़ा ही आ जाएगा। इसके साथ कोई सब्ज़ी की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको सब्ज़ी पसंद है तो कोई भी स्पाइसी करी या ग्रेवी आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए है ना, मज़ेदार लग रहा है, लग ही नहीं रहा है कि हमने इसे प्रेशर कुकर में बनाया है। ऐसा लग रहा है चावल उबाल के और हमने सब्जियों के साथ जैसे नॉर्मली पुलाव बनाते हैं ना वैसे फ्राई किया है। हर एक दाना जो है चावल का वो एकदम खिला खिला और अलग है। ये देखिए। सर्व करने से पहले आप चाहिए तो इसके ऊपर बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं। तो ये हमारा इंस्टेंट और बहुत ही टेस्टी वेज मसाला पुलाव बनके तैयार है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, ज़्यादा मेहनत भी नहीं है और कितने आसानी तरीके से हेल्दी राइस आप बना सकते हैं। आप इसमें वाइट राइस की जगह ब्राउन राइस या फिर रेड राइस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये हमारा बहुत ही टेस्टी वेज मसाला पुलाव बन के तैयार है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। अगर आज की रेसिपी आपको ट्राई करने के बाद पसंद आए तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा।